सर्वेभ्यो नमो नमः। प्रस्तुत है संस्कृत कक्षा छः की संस्कृत पाठ्य पुस्तक दीपकम का द्वितीय पाठः। प्रथम पाठ में हमने स्वर व्यंजनों के और उनके उच्चारण स्थानों के बारे में जाना था। तो द्वितीय पाठ एषः कः, एषा का, एतत् किम्। एषः यह, कः मीन्स कौन, एषा का स्त्रीलिंग के लिए। यह कौन, एतत् किम, यह क्या, नपुंसकलिंग के लिए। तो एषः का प्रयोग जो है पुल्लिंग शब्दों के साथ करते हैं, एषा का प्रयोग स्त्रीलिंग के लिए करते हैं और एतत् का प्रयोग हम नपुंसकलिंग शब्दों के साथ करते हैं। आइए देखते हैं पुल्लिंगम, पुल्लिंग, एक वचनम, द्विवचनम, बहुवचनम। तो एक वचन जिससे हमें एक संख्या का बोध होता है, द्विवचनम जिनसे हमें दो संख्याओं का बोध होता है, बहुवचनम जिससे हमें दो से अधिक संख्याओं का बोध होता है, वो बहुवचन होता है। तो एक वचनम बालकः, चित्र में एक बालक है तो बालकः। द्विवचनम बालकौ, दो बालक दिखाई दिए हैं, दो बालक हैं चित्र में तो क्या आएगा बालकौ। बहुवचनम दो से अधिक बालक हैं तो बालकः, बालकः, बालकौ, बालकः। वृक्षः, वृक्षौ, वृक्षः। एक हाथी है तो इसके लिए आएगा एक वचन में गजः। दो हाथी हैं गजौ, दो से अधिक हाथी हैं गजः, गजः, गजौ, गजाः। स्त्रीलिंगम, स्त्रीलिंग। तो स्त्रीलिंग में एक वचन के लिए एक बालिका है तो बालिका, द्विवचन दो बालिकाएं दिखाई दे रही हैं हमें, बालिके, और बहुवचन में दो से अधिक के लिए बालिकाः, बालिका, बालिके, बालिकाः। अब हमें एक वैद्य दिखाई दे रही है तो एक के लिए वैद्य, डॉक्टर, वैद्य, वैद्यः। अजा बकरी, तो एक बकरी दिखाई दे रही है उसके लिए प्रयोग अजा। दो बकरी दिखाई दे रही है उसके लिए द्विवचन में अजे, दो से अधिक बकरियां दिखाई दे रही हैं अजः, अजा, अजे, अजाः। नपुंसकलिंग में तो पत्रम, पत्रे, पत्राणि। चक्र, पहिया, एक वचन के लिए चक्रम, द्विवचन में चक्रे और बहुवचन में चक्राणि। एक वचन में पुस्तकम, द्विवचन में पुस्तके, बहुवचन में पुस्तकानि। तो आइए इन्हीं का हम एक बार और अभ्यास करते हैं। पुल्लिंग शब्द एक वचन, द्विवचन। बालकः, बालकौ, बालकः। वृक्षः, वृक्षौ, वृक्षः। गजः, गजौ, गजाः। स्त्रीलिंगम बालिका, बालिके, बालिकः।
वैद्येया वैद्येये वैद्येयः। अजा अजे अजाः। नपुंसकलिंग में पत्रम पत्रे पत्राणि, चक्रम चक्रे चक्राणि, पुस्तकम पुस्तके पुस्तकानि। तो आज के लिए इतना ही। आगे का जो पाठ है हम वो अगली कक्षा में पढ़ेंगे। धन्यवादः। नमो नमः।